क्योंकि इस मीटिंग में हम बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ों को डिस्कस करेंगे और ये मीटिंग क्यों हमने आज रखी है उसके पीछे का लॉजिक समझिए। हमारी बहुत सारे हमारे लीडर्स से बात होती है, तो मैं और रामकृष्ण जी बात कर रहे थे अपने एक पुराने साथी के साथ में जो बहुत ही पढ़े लिखे हैं और बहुत ही समझदार हैं। तो जब उनसे बात कर रहे थे तो उनकी टीम में जो भी 500-600 लोग लगे हुए हैं वो बहुत ही अच्छे प्रोफेशनल लोग हैं और सरकारी नौकरियों में या समाज के ऊंचे तबके से उनका स्थान है। तो पता चला कि साहब लोग रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे हैं, लोग काम नहीं कर रहे हैं और आगे वो जैसा वो बताना चाह रहे हैं वैसा नहीं बता पा रहे हैं। तो हम लोगों ने फिर उनके लीडर्स की लिस्ट मंगाई और उसके बाद हमने एक एक करके दो चार लोगों से बात की। अब पता क्या चला, जो पता चला वो बड़ा मतलब शॉकिंग था कि बहुतों को पता ही नहीं है कि कंपनी का में काम कैसे करना है, Atomy में business कैसे आगे बढ़ाना है और Atomy का business को हमें क्यों करना है। ये जो क्यों का सवाल का जवाब है ना, ये जब तक हम किसी के भी पास नहीं होगा तब तक वो किसी भी काम में आगे नहीं बढ़ सकता है। क्योंकि हम कोई काम क्यों करें उसका जवाब हमें खुद तलाशना पड़ेगा। ये जवाब आपको कोई बाहर वाला नहीं दे सकता। हाँ, बहुत सारे जवाब आपको बाहर से मिल सकते हैं, बट उसमें बेस्ट फिटिंग जो होगा वो कौन सा होगा वो आपको तय करना है। तो हम लोग प्रोडक्ट ट्रेनिंग देते आ रहे हैं, बहुत एक महीना हो गया लगभग, सभी प्रोडक्ट्स की लगभग वीडियो क्लिप्स हमारे यूट्यूब चैनल पे पड़ी हुई हैं, आप में से देखते भी हैं। लेकिन इस सवाल का जवाब कि कैसे करें अब जब कंपनी लॉन्च हो गई है और उनमें से बहुत सारे लोगों ने प्रोडक्ट यूज किए हैं। दोस्तों, मुझे आज तक एक आदमी ऐसा नहीं मिला जिसने ये कहा हो कि मुझे प्रोडक्ट में रिस्पॉन्स नहीं मिला। और मेरे कॉन्फिडेंस की बार बार जो मैं जिस शिद्दत के साथ हम सब लोग लगे हुए हैं, जो एक्टिव है इस समय, उसके पीछे क्या जो एनर्जी है, जो ऊर्जा है, वो यही है कि इसके प्रोडक्ट में जबरदस्त दम है। और दोस्तों, जिस कंपनी के प्रोडक्ट में दम होता है वो कंपनी चलती नहीं है, दौड़ती है। लेकिन उसके लिए जरूरी है कि आप भी थोड़ा सा अपने काम को सिस्टमेटिक करें, डिसिप्लिन में लाएं, और कैसे लाएं उसके बारे में आज हम सब चर्चा करेंगे। आज टॉपिक का जो हमारा टाइटल है वो यही है कि how to do Atomy business और इंक्रीज your Earning. कैसे हम काम को करें, Atomy का बिज़नेस बढ़ाकर कैसे हम अपनी आमदनी को बढ़ाएं। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अच्छा, देखा गया है कि बहुत सारे लोगों ने, मतलब हमारे कई सारे लीडर्स ने लोगों की आईडी लगवा दी थी जी, समय 11 नवंबर से पहले का है, अरे आईडी लगा दो पैसा आ जाएगा, आईडी लगा दो पैसा आ जाएगा, ये है बहुत अच्छा प्लान है, बहुत अच्छी कंपनी आई है, ये है वो है। इन पाँच सेंटेंस के अलावा उन्होंने अपने लीडर्स को ये नहीं बताया कि कंपनी में पैसा कैसे आएगा और आपको कैसे आगे काम करना है। इसकी वजह से क्या हुआ, 95% लोग आज डॉर्मेंट स्टेज में चले गए, मतलब सो गए हैं। तो वही बात है कि आईडी लगा के लोग सो गए हैं और सोने का ये रहा कि आप में से बहुतों का business इस समय उस तेजी के साथ नहीं चल रहा है जिस तेजी के साथ इंडिया में बहुत सारी और टीमें काम कर रही है। मैं आपको फैक्ट बताऊं, मैंने आपकी मीटिंग भी कराई थी परसों, जब हमारे upline, great upline Nitesh Meena ji आए थे और उनकी इनकम मैंने आपको बताया था कि तीन महीने के अंदर आ, मतलब तीन घंटे में वो सेल्स मास्टर बन गए थे। तो ये ताकत है Atomy के प्लान की। लेकिन हम दूसरों को तालियां बजा तो सकते हैं, लेकिन अपना जब तक हम काम करने का तरीका नहीं ढूंढेंगे तब तक हम आगे नहीं बढ़ सकते। तो हमें अगर वैसा बनना है तो हमें वैसी मेहनत भी करनी पड़ेगी। लेकिन ये बताना भी जरूरी है आप लोगों को, नितेश मीना जी इस कंसेप्ट में पिछले तीन साल से लगे हुए हैं और मेरे ख्याल से आ, इंडिया के हर इंपॉर्टेंट शहर में वो कंपनी लॉन्च होने से पहले अपनी टीम बना चुके थे। हर इंपॉर्टेंट शहर में जाके मीटिंग करना, ऑनलाइन मीटिंग करना, ऑफलाइन मीटिंग करना, मतलब जब कंपनी लॉन्च भी नहीं हुई थी तब भी वो मतलब जो इंपॉर्टेंट शहर है, हर शहर हर स्टेट में आज उनकी टीम है। और यही वजह है, जब टीम बड़ी है तो बंदा दो घंटे में क्या एक घंटे में सेल्स मास्टर बन सकता है। तो ये ताकत है हमारी Atomy प्लान की, लेकिन उस ताकत के साथ आप अपनी कितनी ताकत लगाते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो बहुत सारे लोगों ने आईडी लगाई, भूल गए, क्या इससे पैसा आ जाएगा? नहीं आएगा, कभी नहीं आएगा। पैसा कैसे आएगा वो थोड़ा सा हम बात करते हैं। और तो और समझिए जरा, बहुत सारे ऐसे लोग भी थे जिन्होंने अपनी आईडी अभी तक माइग्रेट नहीं कराई है। देखिए, माइग्रेशन का एक प्रोसेस है, आप सब लोग जानते भी होंगे कि Atomy की जो कोरियन वेबसाइट थी उससे इंडियन वेबसाइट पे आपको अपनी आईडी को माइग्रेट कराना है, जिसको हम कहते हैं तब आपकी आईडी एक्टिव होती है, वेरीफाइड होती है। लेकिन बहुत सारे लोगों ने वो भी नहीं कराया। कुछ फैक्ट्स आपको बता दूं आपके फायदे के लिए है कि जब तक आप अपनी आईडी को माइग्रेट नहीं कराएंगे आपकी आईडी जो है वो वेरीफाइड नहीं होगी। वेरीफाइड नहीं होगी तो आप परचेज नहीं कर सकते, परचेज नहीं कर सकते, आगे अपनी टीम में अगर लोग परचेज कर रहे हैं तो उसकी वैल्यू, उसका business आपको नहीं मिलेगा।
एक चीज आपको और बता दूं, आप में से बहुत सारे लोग शायद जानते हैं, नहीं जानते हैं, ये जो Atomy का माइग्रेशन का प्रोसेस था वो जनवरी में खत्म होने वाला था, लेकिन कंपनी ने उसको थोड़ा सा आगे बढ़ा दिया, ये देखते हुए कि हमारे भाई लोग हैं, भारतीय लोग हैं, थोड़ा सा धीरे से काम करते हैं, तो उन्होंने एक डेट आगे बढ़ा दी, 31 March. And this is the final date. ये आखिरी तारीख है आपकी आईडी, आपकी और आपके टीम के लोगों की आईडी को माइग्रेट करने के लिए ये आखिरी तारीख है। समय नोट कर लीजिए, 7 बजे, क्योंकि 7 बजे कोरिया में टाइम चेंज होता है, इस वजह से वो फिर 1 अप्रैल हो जाएगा। तो 31 मार्च तक जितने लोगों की आईडी अगर माइग्रेट नहीं हुई तो आप अपनी आईडी से हाथ धो बैठेंगे और अगले एक साल तक आप Atomy के कंसेप्ट में उस पैन कार्ड और आधार कार्ड से नहीं जोड़ सकते। क्लियर? इसको समझ लीजिए। तो जितने भी आपकी टीम के लोग हैं उन सबकी आईडी का माइग्रेशन बहुत जरूरी है 31 मार्च से पहले पहले। आपकी सारी टीम उड़ जाएगी, आपकी आईडी अगले एक साल तक नहीं लग पाएगी। ये दो फैक्टर है, ये बताना मेरा फर्ज था आप लोगों को। तीसरी कैटेगरी के वो लोग थे जिन्होंने माइग्रेशन तो कर दिया, हाँ बहुत प्रेशर पड़ा अपलाइन का, हाँ सब माइग्रेशन हो गया, परचेज एक भी नहीं की। क्यों भाई? परचेज नहीं करेंगे तो कैसे काम चलेगा? अच्छा, ये ये भी एक समझना जरूरी है, कोई जबरदस्ती की परचेज हम आपसे नहीं कह रहे हैं। क्यों कह रहे हैं उसका पीछे फैक्ट समझिए। पहली बात तो है, Atomy में कोई भी कंपल्सिव परचेज, मतलब जबरदस्ती की परचेज वाला कोई हिसाब किताब Atomy में नहीं है। आपकी आईडी एक्टिवेट कराने के लिए बहुत सारी कंपनियां हर महीने आपको परचेज करवाती हैं, हर छह महीने में एक्टिवेट कराती हैं, ग्रीन कराती हैं, रेड कराती हैं, ब्लू कराती हैं, परचेज कर करके, अच्छा अभी आपको ग्रीन करनी, फिर ब्लू करनी, क्या करनी, ये सब चक्कर से मुक्त है Atomy का प्लान। Atomy का कोई भी मतलब ऐसी कोई वो नहीं है कि जिसमें आपको जबरदस्ती परचेज करनी पड़ती है। आपको महीने के बेसिस पे, क्वार्टरली बेसिस पे आपको कोई खरीदारी नहीं करनी है। आपका मन करे तो कीजिए, ना मन करे तो मत कीजिए। हाँ, आपके डेली मैचिंग बोनस जो है या आपको क्या पैसा मिलने वाला है वो डिपेंड करता है आपके अपनी रैंक पे, और आपकी रैंक डिपेंड करती है आपकी खुद की परचेज पे। बस इतना ध्यान रखिए, आगे आपको करना है तो कीजिए, नहीं करना तो मत कीजिए। <coughs> एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट जो Atomy के business में है कि एक बार आप परचेज करते हैं, सपोज कीजिए कोई आदमी अपनी परचेज, अपनी रैंक अभी हासिल नहीं करना चाहता, तो एक बार टेन थाउजेंड पॉइंट वैल्यू की उसने परचेज कर ली, बट उसके नीचे टीम बहुत बड़ी है, तो उसको टेन थाउजेंड के हिसाब से वो तेरह सौ इक्कीस रुपए के हिसाब से अगर उसकी मैचिंग जब कभी भी बनेगी वो पैसा आता रहेगा। अगर वो उसमें खुश है तो क्या कंपनी भी खुश है। कंपनी कभी किसी को जबरदस्ती नहीं करती कि आप अपनी रैंक बढ़ाइए, रैंक बढ़ाइए, नो।
ये तो हम आपको इसलिए समझाते हैं, अगर आपको ज़्यादा पैसा कमाना है तो कैसे आप अपनी रैंक बढ़ा के आगे अच्छा बोनस हासिल कर सकते हैं, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो मैं बात बता रहा था कि कंपनी का जो परचेज आप एक बार कर लेते हैं तो आपकी आईडी एक साल के लिए एक्टिव है। Atomy ने एक बहुत बड़ी फैसिलिटी दी है कि एक साल के अंदर आप एक बार भी परचेज करते हैं तो आपकी आईडी एक साल के लिए एक्टिव रहेगी। कितनी बड़ी चीज़ है। तालियाँ तो बनती हैं दोस्तों, कम से कम आपके आज डिजिटल का जमाना है, कम से कम आप अपने आइकॉन्स जो हैं बटन्स पे करके आप तालियाँ तो दे सकते हैं कि हाँ कितने लोग इस बात से खुश हैं, ठीक है। दूसरी चीज़ है आपके सेल्फ परचेज, मतलब इसको समझिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। सिर्फ़ एक ताली आई और किसी की ताली नहीं आई, मुझे लगता है कोई शायद लोग लगा के भूल गए हैं और कुछ और अपना काम कर रहे हैं, बट मीटिंग के लिए सीरियसनेस होना बहुत ज़रूरी है। आपकी जो परचेज है, आप इस इस चीज को समझिए। पहली बात तो आपको साल में एक ही बार परचेज करनी है, अगर आप कुछ बहुत ज्यादा काम नहीं करना चाहते। दूसरा, आपके जो पॉइंट वैल्यू बनेंगे सेल्फ परचेज पे, खुद की खरीदारी पे, वो पॉइंट वैल्यू आपकी हमेशा की जिंदगी के लिए फाइनल हो गए हैं, आपको बार बार नहीं करने हैं। आप समझे मेरी बात को कि वो हर महीने हमारा पॉइंट वैल्यू गिर जाएगा, रैंक गिर जाएगी, रैंक बढ़ जाएगी, ऐसा कुछ नहीं। एक बार आपने जो रैंक हासिल कर ली वो आपकी अगली तीन पीढ़ी के लिए परमानेंट है। तो आपके सेल्फ परचेज पॉइंट, दूसरी चीज जो इंपॉर्टेंट है, आपके सेल्फ परचेज के पॉइंट जुड़ते रहेंगे। आज आपने टेन थाउजेंड पॉइंट किया है तो कल को आप बीस हजार पॉइंट की और परचेज करते हैं तो उसमें बीस हजार जुड़ जाएँगे, तीस हजार पॉइंट वैल्यू हो जाएँगे और ये हमेशा के लिए आपके हो जाएँगे। याद रखना, सिर्फ सेल्फ परचेज, ग्रुप परचेज नहीं, सेल्फ परचेज। ग्रुप परचेज में चेंजेस होते हैं, उसे जो सेशन जब मैं कभी प्लान के बारे में लूँगा तब मैं आपको बात करूँगा। तो सेल्फ परचेज के पॉइंट आपके हमेशा आपके साथ रहते हैं। एक, एक और कैटेगरी थी जिन्होंने माइग्रेट किया, आगे सेल्फ परचेज भी कर लिया, दोनों काम कर लिए, लेकिन क्या कमी रह गई? कमी रह गई, उन्होंने अपलाइन को बोला हाँ सर मैं पैसा भेज देता हूँ, आप मेरा भी परचेज कर देना, ये प्रोडक्ट मेरे लिए मंगा दीजिए। तो ना खुद सीखा, ना एप्लीकेशन डाला अपने मोबाइल में, एप्लीकेशन से कैसे परचेज करते हैं वो भी नहीं सीखा, और ना वो पूरा प्रोसेस परचेज करने का, कराने का अपनी टीम में करवाया। दोनों काम नहीं किए। खुद तो परचेज नहीं की, अपलाइन से परचेज करवा ली, फिर ना सीखा अपने आप कैसे परचेज करनी है, ना सिखाया नीचे के लोगों को। तो ऐसी कैटेगरी के लोग भी हम उनको कहते हैं अभी सोए हुए हैं, जिन्होंने माइग्रेशन भी कर लिया, अपनी आईडी पे परचेज भी कर करवा ली, लेकिन ना खुद सीखा ना नीचे लोगों को सिखाया। अरे आप जब सिखाओगे नहीं तो काम कैसे चलेगा, ठीक है दोस्तों। इसीलिए मैं बार बार कहता हूँ, लोग फेल होते हैं। क्यों फेल होते हैं, उसका एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। एक डॉक्टर बनने के लिए आपको कम से कम आज की तारीख में आठ नौ साल चाहिए होते हैं पढ़ने के लिए। आपको आईटी प्रोफेशनल बनने के लिए पाँच छह साल चाहिए होते हैं, ठीक है ना। आपको सेल्स marketing, जैसे मैं जिस फील्ड में आया हूँ वहाँ की हाईएस्ट पोजीशन को मैं आ, पर था, ठीक है, as a general manager marketing. तो वहां तक एक दिन में नहीं पहुंचा हूं मैं, तैंतीस साल मुझे लगे हैं उस पोजीशन पे पहुंचने में, थर्टी थ्री इयर्स। हो सकता है कई लोगों को बीस साल उस पोजीशन में पहुंच सकते हैं, लेकिन बीस साल पच्चीस साल से तो कम नहीं पहुंच सकते ना। मिलता क्या था, वही बस घर का खर्च चल जाए, यही बहुत है। तो नौकरी में तो ऐसा ही होगा। लेकिन कहने का यहाँ पे जो मेरा मतलब है, आप किसी भी मुकाम को जब हासिल करते हैं उसके पीछे समय लगता है। समय एक साल का हो सकता है, दस साल का हो सकता है, बीस साल का हो सकता है, तीस साल का हो सकता है। और तो और विराट कोहली एक दिन में नहीं बनता, सौरभ गांगुली एक दिन में नहीं बनता। और छोड़िए उन सब चीजों को, आप क्या पैदा होते ही भागना शुरू कर दिया था, उसके लिए भी कम से कम दो साल लगे थे मिनिमम। हाँ, कुछ लोग एक साल में भी चलने, जैसे हमारे कैलाश पटेल जी हैं, एक साल में भागना शुरू कर दिया होगा उन्होंने, उनको देख कर लगता है तो लगा तो ना एक साल। पैदा होने के बाद एक साल के बाद आपने चलना सीखा, दौड़ना डेढ़ साल में, समय लगता है। तो लोग क्यों फेल होते हैं? क्यों? क्योंकि पेशेंस नहीं होता है, उनको पता नहीं काम कैसे करना है और क्यों करना है और क्या करना है। इन सवालों के जवाब जब तक आपके पास नहीं होंगे तब तक नहीं होगा। हाँ, इसमें होता क्या है, बहुत सारे लोग बीच रास्ते में छोड़ देते हैं। तो छोड़ने से रिजल्ट नहीं चेंज होंगे। अगर आप छोड़ देते हैं और आप ये सोचें कि बैठे-बैठे आपको हो जाएगा, नहीं पॉसिबल है। और ये हर इंडस्ट्री में होता है। सक्सेसफुल लोग वो होते हैं जो लगातार उसी एनर्जी के साथ, उसी ऊर्जा के साथ काम करते रहते हैं। तो अगर आपको सक्सेसफुल होना है, ये ठीक है, मैं मानता हूं डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री बहुत अच्छी है, इसमें कोई शक नहीं है। और आने वाले दिनों का एम्प्लॉयमेंट जनरेशन का मतलब रोजगार देने वाली सबसे बड़ी इंडस्ट्री होने वाली है, ये भी मैं आपको बता दूं। आने वाले समय में रोजगार देने वाली सबसे बड़ी इंडस्ट्री अगर होने वाली डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री, लेकिन नहीं, उसमें भी आपके लगातार मेहनत चाहिए। कोई मिरेकल नहीं है, कोई अलादीन का चिराग नहीं है दोस्तों, उसमें भी मेहनत चाहिए। कहाँ? सही दिशा में। क्या करना है, कैसे करना है, क्यों करना है, इतनी चीजों को याद रखिएगा आप हमारी बात। क्या करना है, कैसे करना है, क्यों करना है, इन तीन चीजों को जब तक आप क्लैरिटी, स्पष्टता नहीं पाए, पाएंगे, तब तक आप किसी भी काम में सफल नहीं हो सकते। अब करना क्या चाहिए, बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो Atomy के बिज़नेस को हम कैसे आगे बढ़ाएं और कैसे अपनी आमदनी को बढ़ाएं, इसी पे हम चर्चा कर रहे हैं दोस्तों, बने रहिए। सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज, क्या करना है, कैसे करना है, क्यों करना है। तो यहाँ का एक सवाल मैं आपको दे रहा हूं, इसका जवाब लीजिए। क्यों आपने Atomy ज्वाइन की? सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस सवाल का जवाब जब तक आपको नहीं मिलेगा दोस्तों, तब तक आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे। इस सवाल का जवाब हर आदमी के लिए अलग-अलग हो सकता है। जैसे गवर्नमेंट एम्प्लॉइज हैं, उनके लिए Atomy जो है एक रिटायरमेंट प्लान के रूप में काम कर सकती है। जो छोटे लेवल पे है उनके लिए Extra income के रूप में काम कर सकती है। जो लोग प्राइवेट जॉब में उनके लिए भी एक रिटायरमेंट प्लान के रूप में काम कर सकती है कि भाई ठीक है, मैं आज साठ साल का हूं, मैं Atomy में जुड़ा हूं, तो अब नौकरी तो मैं कहीं नहीं करूंगा नहीं। जब नौकरी नहीं करूंगा तो एटलीस्ट मैं अब क्या कर सकता हूं ताकि मेरी पेंशन तो गवर्नमेंट ने बंद कर दी ना सारी। हाँ, कुछ लोगों को मिल रही होगी, लेकिन बहुत सारी पेंशन अब बंद हो गई है। पेंशन होगी नहीं तो हम घर का खर्चा कैसे चलाएंगे, क्या करेंगे? तो एक रिटायरमेंट प्लान के रूप में भी एक गवर्नमेंट एम्प्लॉई या प्राइवेट एम्प्लॉई वो Atomy को ले सकता है। जो ग्रेजुएट स्टूडेंट हैं, नौकरियां हैं नहीं, तो उनके लिए भी एक स्टेबल जॉब अपने Future भविष्य के लिए चाहिए होता है कि लगातार Earning वाली ऐसी कोई जॉब हो। तो जॉब है नहीं, ना प्राइवेट सेक्टर में ना गवर्नमेंट सेक्टर में, और जो है वो बहुत कॉम्पिटिटिव है। उसके लिए मेहनत आपने उस समय भी नहीं की, अभी भी नहीं करेंगे, तो यहाँ तो कम से कम थोड़ी मेहनत कर लीजिए ताकि आपका भविष्य बन सके। जो छोटे बिजनेसमैन हैं जिनकी आमदनी दस पंद्रह हजार रुपए है, तो दस पंद्रह हजार रुपए से घर का खर्च तो नहीं चलता, तो दस पंद्रह हजार रुपए और कैसे कमा सकते हैं, उसके लिए आप Atomy से जुड़ सकते हैं। तो विजन जब तक आपका क्लियर नहीं होगा, और वही हाउसवाइफ, कैसे हम घर में काम करके जो है अपने परिवार में सपोर्ट दे सकते हैं Extra income के लिए, पांच दस पंद्रह हजार जो भी है, उसके लिए हम उतना काम करेंगे तो उतना ही मिलेगा। जितना बड़ा काम करेंगे, जितना मेहनत से काम करेंगे, जितना ज्यादा काम करेंगे, उतनी ही आपकी इनकम बढ़ेगी। तो मैं एक छोटी छोटी बात कर रहा हूँ, आपका विजन क्या है? जब तक आपका विजन क्लियर नहीं होगा दोस्तों, तब तक आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे।
दूसरी चीज जो इंपॉर्टेंट है, विजन क्लियर हो गया आपने, चलो मान लिया आपने सोच लिया कि मुझे दस पंद्रह हजार रुपए की Extra_income चाहिए, उसके लिए मैं Atomy के साथ जुड़ा हूँ, ठीक है। लेकिन मैंने दस पंद्रह हजार नहीं है, मैंने क्या बोला, विजन है आपको Extra_income चाहिए, आपको फैमिली के लिए as retirement plan, as extra income, as a future, stable future, है ना, ये सब विजन है आपके। लेकिन गोल क्या है, गोल में थोड़ा सा चेंज हो जाता है। गोल वो है कि आपको कितना चाहिए, किसी का रिक्वायरमेंट हो सकता है पाँच दस हजार हो, किसी का बीस पच्चीस हजार हो, किसी का पचास साठ हजार हो। अब जैसे मुझ जैसे लोग हैं तो मेरा तो गोल है कि कम, कम से कम लाख रुपए की इनकम हर महीने पाना। तो ये गोल जो है जब तक आप डिसाइड नहीं करेंगे, विजन आपने क्लियर कर लिया, ओके फाइन, मैं गवर्नमेंट एम्प्लॉय हूं, मैं रिटायरमेंट प्लान के लिए गवर्नमेंट Atomy के साथ जुड़ा हूं, it's okay, but क्या है गोल, दस हजार कमाना, बीस हजार कमाना, तो उसको क्वांटिटेटिव आप जब तक नहीं बनाएंगे तब तक आप आगे नहीं बढ़ सकते। कितना आप कमाना चाहते हैं Atomy से, क्या आपका गोल है, ये गोल जब तक आप नहीं करेंगे। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज, इस गोल के साथ टाइमलाइन क्या है। ऐसा नहीं है चलो ठीक है मैं तो सोया हुआ हूं, मेरी टीम भी सोई हुई है और मुझे दस पंद्रह हजार रुपए कमाना है, आ जाएगा जब आ जाएगा तब ले लेंगे। वैसा Atomy प्रभु का प्रसाद नहीं है कि आप मंदिर जाते हैं, माथा टेकते हैं और पुजारी आपको जरा सा प्रसाद दे देता है, आप संतुष्ट होके चले आते हैं, वाह वाह जय हो गोपाल जी। इस सोच के साथ आप जिंदगी में कभी आप आगे नहीं बढ़ सकते। ये मंदिर का प्रसाद नहीं है, इसके लिए मेहनत करनी पड़ेगी। मेहनत के लिए आपको गोल तय करने पड़ेंगे, गोल के साथ में आपको उसके साथ समय सीमा तय करनी पड़ेगी। तो जब तक आप टाइमलाइन नहीं देंगे कि मेरा गोल तीन महीने के अंदर मुझे दस से पंद्रह हजार रुपए इनकम चाहिए, तब तक आप आगे नहीं बढ़ सकते। और जो वो लोग जो मतलब खाम खा का प्रोडक्ट बहुत कॉस्टली है, कितनी बार, दसवीं बार मैं आपको बता चुका हूं, अरे भाई साहब टाटा नैनो और मारुति डिजायर का कोई कंपेरिजन हो सकता है? एक साठ साल का आदमी, एक बीस साल का आदमी, उसकी एनर्जी का कोई कंपेरिजन हो सकता है? क्या बात करते हैं? एक लैब बॉय का साबुन, एक डव का साबुन, उसका कोई कंपेरिजन हो सकता है? कॉस्ट हमेशा बेनिफिट्स के से डिसाइड होती है। वो प्रोडक्ट वो क्या बेनिफिट आपको दे रहा है उससे डिसाइड होती है कॉस्ट। और इसके बावजूद भी मैं आपको बताऊं, Atomy का टूथपेस्ट है, उसको आप एज ए फेस वॉश, मैंने कहा ना आज मैं उसको as a face wash use करके बैठा हूं। कट जाते हैं तो वहां पे बर्नाल लगा सकते हैं, आपको गैस बनती है थोड़ा सा आप गर्म पानी के साथ खा सकते हैं, टूथपेस्ट के रूप में यूज कर सकते हैं। आपको कोई कीड़ा काट जाता है उसके साथ इंसेक्ट बाइट में एज ए, अ, कुछ आप ट्यूब उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। कितना जबरदस्त रिस्पॉन्स है, पूछिए उन लोगों से जो यूज कर रहे हैं इसको।
तो कॉस्ट बेनिफिट के साथ होती। इसके बावजूद भी दोस्तों मैं आपको एक चीज बताऊँ, Atomy के प्रोडक्ट सबसे ज्यादा इकोनॉमिकल है, क्योंकि Atomy का सिद्धांत है। पहली कंपनी मैंने देखी जो सिद्धांतों से चलती है। इसका सिद्धांत है absolute price, absolute quality, absolute price, absolute quality, और बेस्ट प्राइस गारंटी है। मतलब प्रोडक्ट रिटर्न की गारंटी आपको किसी भी कंपनी में, किसी भी डायरेक्ट सेलिंग कंपनी में नहीं मिलेगी। Atomy आपको प्रोडक्ट रिटर्न सेटिस्फेक्शन नहीं मिलता है तो प्रोडक्ट रिटर्न की गारंटी देती है। और आपको पता है वर्ल्ड में point one nine percent return है केवल। सोचिए तो क्या करें, और तैयार हैं? सबसे पहले आपसे पूछना चाहूंगा कि आप तैयार हैं Atomy से बड़ा पैसा, बड़ी चीजें, इज्जत, शोहरत कमाने के लिए? है तैयार तो आगे बढ़ो, नहीं तो कोई बात नहीं, सेशन यहीं पे खत्म करते हैं। थोड़ा मुझे भी भरोसा दीजिए, मुझे भी बताइए, सिग्नल दीजिए, थम्स अप आप दीजिए अपने जूम के एप्लीकेशंस में, वहां से आप दे सकते हैं, मैसेज डालिए तो मुझे भी पता चलेगा हाँ आप लोग इंटरेस्टेड हैं कि नहीं है। अदरवाइज मुझे तो ऐसा लगता है कि मैं बात करता हूँ, आप लोग सुनते हैं और चले जाते हैं। ठीक है, so are you interested, are you ready? Thumbs up, क्योंकि वॉइस मैंने सबकी बंद कर रखी है। थम्स अप दीजिए, मैसेज डालिए, मैं मैसेज देख के बताऊंगा आपको कि हाँ मुझे मैसेज मिल गया। सो, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। Thank you. Atomy में सक्सेसफुल होने के लिए जो स्टेप्स मैंने बनाए हैं उसको समझ लीजिए। ये सेशन अगर बीच में खत्म हो जाता है तो दोबारा से उसी पे क्लिक करके आप दोबारा से सेशन में आप वापस आ सकते हैं। तो ये हो सकता है दस बारह मिनट में ये सेशन खत्म हो जाए। मैं कोशिश करूंगा दस मिनट के अंदर इसको खत्म करने की, लेकिन अगर नहीं हो पाता है तो आप उसी लिंक पे, जिस लिंक के थ्रू आप आए हैं उस लिंक पे दोबारा क्लिक कीजिएगा, एक मिनट के अंदर अब वापस सेशन हमारा स्टार्ट हो जाएगा। तो Atomy में आगे बढ़ने के लिए कुछ स्टेप्स हैं, उसके बारे में हम चर्चा करते हैं। ठीक है, पहला यूज द प्रोडक्ट, दूसरा बियर द business, तीसरा टॉक टू पीपल। सिर्फ तीन ही कंसेप्ट हैं दोस्तों, और यही आपको करना है। ये तीन एक्टिविटीज ऐसी हैं, use the product, bear the business. आपके एटीट्यूड से, आपकी सोच से, आपकी बातों से लगे यार I am Atomy businessman. <coughs> ऐसा ना हो जाए अरे भैया वो देख लेना जरा, बड़ी अच्छी कोई कंपनी बता रहे हैं आई है, उसमें आईडी लगा देना, कुछ पैसा वैसा उसमें आ जाता है, चार हजार रुपए का business ऐसा कुछ बताते हैं। कोई आपके साथ नहीं जुड़ने वाला। बुरा मत मानना, मांगने वाले को सिर्फ उतना मिलता है जितना देने वाला चा, देना चाहता है। मांगने वाले को सिर्फ उतना मिलता है जितना देने वाला देना चाहता है।
और जो हासिल करना चाहते हैं वो अपने आप को पहले ताकतवर बनाते हैं। अगर आपको हासिल करना है कोई चीज तो मिलेगी नहीं वो। आज तक मैंने नहीं सुना है ग्यारह सौ रुपए के प्रसाद में किसी को भगवान जी ने मर्सिडीज दी हो। ऐसा कोई एग्जाम्पल आपके पास तो मुझे दीजिएगा, मैं बाईस सौ रुपए का प्रसाद चढ़ा दूँगा। <laughs> मांगने वाले को सिर्फ उतना मिलता है जितना देने वाला देना चाहता है। तो तीन एक्टिविटीज हैं, use the product, bear the business. ये मेरा business है, मैं करूँगा इस business को। ज्यादा से ज्यादा लोगों से बात कीजिए। इसी को मैंने आगे थोड़ा सा और आ, किया है, उसको जरा समझते हैं। पहले तो मैंने आपको बताया, अपने आप को business ऑनर समझिए, मालिक समझिए कि you are the owner of your Atomy business. आपकी आईडी पे जो business होने वाला है या होगा, उसके आप मालिक खुद हैं और आपको उस हिसाब से बात करनी पड़ेगी, उस हिसाब से आपको कपड़े पहनना पड़ेगा, उस हिसाब से आपको अपना तरीका बदलने पड़ेंगे, उस हिसाब से आपको करना पड़ेगा। ये सब कैसे हासिल होगा, इसको थोड़ा सा मैंने शॉर्ट किया है एक्शन प्लान में। तो एक्शन प्लान क्या रहेगा? इंक्रीज योर नॉलेज। सबसे पहली चीज दोस्तों, अपनी नॉलेज को बढ़ाइए, Atomy के बारे में जानिए, प्रोडक्ट्स के बारे में जानिए, प्लान के बारे में जानिए, पैसा कैसे आता है इसके बारे में समझिए। आपको नहीं समझ में आता अपने अपलाइन से बात कीजिए, उससे समझिए। तो increase your knowledge, seven step है, सात स्टेप मैंने दिए हैं इस प्रेजेंटेशन में, इसको जरा ध्यान से समझिए। और दोस्तों मैं एक चीज और आपको बता दूँ, अगर समझ सकते हैं तो समझिएगा। इस प्रेजेंटेशन को बना कल ही मैंने बनाया है, सुबह साढ़े चार बजे मैं सोया हूं और सुबह साढ़े सात बजे फिर उठ के आऊं। क्यों? क्योंकि मुझे आपको एक प्रेजेंटेशन देना था, मुझे आपको समझाना था। तो मेरी मेहनत मैं आपको बता रहा हूं, कल शाम को तीन बजे से मैं रात के सुबह साढ़े चार बजे तक इस प्रेजेंटेशन, इस सोच को मैंने पूरा कैसे देना है इसको तैयार किया है। आप कितनी मेहनत कर सकते हैं आपके ऊपर डिपेंड करता है, बट डेफिनेटली मेरी मेहनत एक ना एक दिन जरूर कामयाब होगी, ऐसा मुझे विश्वास है। तो इंक्रीज योर नॉलेज, कंपनी के बारे में जानिए, प्रोडक्ट के बारे में जानिए, दुनिया भर की चीजें अवेलेबल हैं। आप फालतू की चीजें देखते रहते हैं, पिक्चरें देखते रहते हैं, इसके बारे में जानिए, अपने प्लान के बारे में जानिए, प्रोसेस के बारे में जानिए, पैसा कैसे आएगा, तभी आप आगे बढ़ सकते हैं। बिना नॉलेज के कुछ नहीं होता। सेकेंड स्टेप, इसलिए क्या कहता हूं, दिमाग की बत्ती जलाओ, दिमाग की बत्ती जलाओ। चलो नेक्स्ट, इस चीज को समझिएगा। नॉलेज कॉन्फिडेंस लाती है। जब आप नॉलेज लेते हैं आपके अंदर कॉन्फिडेंस आता है और कॉन्फिडेंस आपकी टीम को आगे प्रेरित करता है। आपके कॉन्फिडेंस ही आपकी टीम को आगे चलाता है, इतना समझ लीजिए।
जो भी आपकी डाउनलाइन में इंपॉर्टेंट लीडर्स हैं उनको बात कीजिए, अगर जरूरी पड़े तो उनसे आपने अपलाइन से बात कराइए, जिसको हम काउंसलिंग कहते हैं। अगर वो आपसे नहीं संभल पा रहे हैं तो अपने अपलाइन से बात कराइए। कितने लोगों ने अपने अपलाइन से बोला साहब मेरी टीम के दस लोग हैं, मैं और रामकृष्ण जी लगे रहते हैं, हाँ साहब अपनी टीम के लोगों को बताइए कौन एक्टिव नहीं है, किसको समझ में नहीं आया। हम ही लोग लगे रहते हैं दो दो घंटे चार चार घंटे रोज, किसी का एक बार भी फोन नहीं आता साहब मेरे उससे बात कर लीजिएगा। एक दो लोग हैं बस, उसके अलावा नहीं है। बहुत ही ज्यादा मतलब मुझे तकलीफ होती है, हम दोनों को तकलीफ होती है। तो काउंसलिंग कीजिए उनसे, जो इंपॉर्टेंट आपके लीडर्स हैं उनसे बात कीजिए। अगर वो आपसे बात नहीं हो पा रही है तो आप अपने अपलाइन से उनकी बात कराइए, काउंसलिंग कराइए। Second, feel the product. Feel the product का मतलब है कि कम से कम दो तीन Atomy के प्रोडक्ट्स आप अपने घर में मंगवा के यूज कीजिए। जब आप फील करेंगे प्रोडक्ट को तो डेफिनेटली आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा। आप याद रखिए, अगर आपको तीन हजार नौ सौ तिरसठ रुपए की इनकम पानी है तो आपको अपनी रैंक एजेंट बनानी पड़ेगी, और ये रैंक एकदम से नहीं आती है। इस तीन lakh self purchase point value को हासिल करने के लिए कम से कम आपको पचास से सत्तर नए यूजर, यूजर बनाने पड़ेंगे, और ये यूजर ही आपके पूरा business के काया पलट कर देंगे, ये मेरी गारंटी है। तो इसको बनाने के लिए क्या करें, तीसरा स्टेप है अपनी लोकेलिटी, अपने वर्क प्लेस, अपने जो क्लोज फ्रेंड्स हैं उन पे नजर रखिए, उनसे बात कीजिए, उनको प्रोडक्ट के बारे में बताइए। जो जिनको इस तरीके की प्रॉब्लम है, दांत की समस्या वाले लोगों को समझिए, स्किन केयर की प्रॉब्लम है, हेयर केयर, बाल झड़ते हैं, बाल गिरते हैं, ऐसे लोगों को अपने आसपास लोकेलिटी में छांट के रखिए, उनके साथ उन प्रोडक्ट की बात कीजिए, Atomy के प्रोडक्ट के बेनिफिट्स की बात कीजिए और उनको रिजल्ट्स दिखाइए। आपके पास जो टेस्टमनीज आती हैं उनके रिजल्ट्स उनको दिखाइए। Third step, approach peoples in your locality. मैंने बताया ना, ओरल केयर का सेट दीजिए सबसे पहले, क्योंकि ये सस्ता है, कॉन्फिडेंस बिल्डअप करेगा। उसके बाद उनका वीकली बेसिस पे फीडबैक लीजिए, कैसा लगा साहब आपको और क्या रिस्पॉन्स लगे, आप दूसरों को दीजिए। Collect their feedback on weekly basis. एक दो मिनट का उनका वीडियो क्लिप बनाइए, जब वो उनकी आपको लगता है उनके रिजल्ट्स अच्छे मिले हैं, आप उन्हें एक दो मिनट की जो है वीडियो क्लिप बनाइए। उस वीडियो क्लिप को अपनी डाउनलाइन, अपनी टीम में सभी लोगों को भेजिए, ये देखो मेरे पास में एक वीडियो क्लिप आई है और इसमें प्रोडक्ट टेस्टिमनी है। इस तरीके से आप उन लोगों को भी चार्ज कर पाएंगे। Fourth step, extend your team. कैसे करेंगे? मैंने क्या बताया, लोकलिटी में आसपास में यूजर, यूजर से सेटिस्फाइड यूजर, यूजर से सेटिस्फाइड यूजर, और इन सेटिस्फाइड यूजर्स में से आपको अपने business लीडर भविष्य के मिल जाएंगे, ये मेरी गारंटी है। तो these are the three step formula, extend your team, user, satisfied user and business leader.
तो उन लोगों को जो इंटरेस्टेड है Atomy का बिज़नेस करने में, उनको पहचान कीजिए, उनको डाउनलाइन में ऐड कीजिए, उनको मोटिवेट कीजिए, अपने जो टीम के और लोग हैं उनको मोटिवेशन मिलेगा क्योंकि उनकी टीम बढ़ेगी। और यही सारा काम अब तक का अपने नीचे के जो इंपॉर्टेंट लीडर्स हैं उनसे डुप्लीकेट करने को कहिए। जब ये काम होगा ना, बहुत मज़ा आएगा। फिफ्थ स्टेप, अपने सेटिस्फाइड यूज़र पे जाइए, उस पर सेकेंड प्रोडक्ट बात कीजिए। अगर आपने ओरल केयर का प्रोडक्ट दिया है, now you talk about the hair care products. जब सेटिस्फाइड कस्टमर को दूसरा प्रोडक्ट बात करेगा तो दूसरे सेट ऑफ़ business लीडर्स आपको मिल जाएँगे। सिक्स पॉइंट, आपके नीचे डाउनलाइन में जितने ऊर्जावान उत्साही लोग हैं ना, उन लीडर्स को छांट लीजिए, उनको ट्रेनिंग दीजिए, नॉलेज दीजिए, कॉन्फिडेंस बिल्डअप कीजिए, रेगुलर मीटिंग उनके साथ में कीजिए, तो आपको आपकी टीम एकदम कॉम्पैक्ट हो जाएगी, इंटैक्ट होके आपके साथ काम करने लगेगी। Seventh step, ask your important team leaders to duplicate the same. फिर से आप यही सारा काम अपने जो भी डाउनलाइन में इंपॉर्टेंट लीडर्स हैं उनके साथ डुप्लीकेट कराइए। जब ये डुप्लीकेट कराएँगे तो डेफिनेटली आपकी टीम में यूजर्स मिलेंगे, सेटिस्फाइड यूजर्स मिलेंगे और नए business लीडर्स मिलेंगे। नए business लीडर मिलेंगे, वो नीचे जुड़ेंगे तो आपके जो पहले से जुड़े हुए हैं टीम लीडर्स उनको भी एक मोटिवेशन मिलेगा, वो भी आगे काम करेंगे। इस सेवन स्टेप का एक्शन प्लान मैंने दोस्तों आपको दिया है। उम्मीद है, मुझे विश्वास है, आपको हो सकता है उम्मीद हो, मुझे विश्वास है इस तरीके से आप एक डेढ़ महीने के अंदर ढाई सौ से पाँच सौ नए लोगों की टीम आप बना सकते हैं यूजर्स की, और उसमें से 40-50 नए business लीडर मिल सकते हैं। मैंने एक चीज आपको पहले भी बोला है, Atomy का बिज़नेस सबके लिए नहीं है। खास तौर से वो लोग जो पिछले 10-15 सालों से कई कंसेप्ट में काम कर चुके हैं, कई कंसेप्ट में काम कर चुके हैं, उनको Atomy का बिज़नेस नहीं समझ में आएगा, क्योंकि Atomy का बिज़नेस है, नेटवर्किंग कम है। प्लान जरूर है नेटवर्किंग टाइप है, लेकिन business है। तो इस तरीके से दोस्तों जब आप अपने आसपास लोगों को यूजर बनाएँगे, उसमें से सेटिस्फाइड यूजर बनेंगे, उसमें से नए लीडर निकल के आएँगे, आपकी टीम ऑलरेडी चलने लगेगी। और इस तरीके से अगर आप करते हैं इस प्रोसेस को कंप्लीट, विश्वास मानिए 25 से चालीस हजार रुपए की सिर्फ डेली मैचिंग बोनस से आप कमा सकते हैं, सिर्फ डेली मैचिंग से। और उसके बाद आप जब टीम बन जाए, आप प्लान कर सकते हैं मास्टरशिप बोनस के लिए। और मास्टरशिप में आपको पता है एक महीने की इनकम लगभग लाख रुपए के आसपास में होती है, तो उसमें एडिशनल इनकम आप पैंतीस से चालीस हजार रुपए पंद्रह दिन की आप कमा सकते हैं। तो तीस चालीस हजार डेली मैचिंग, तीस चालीस हजार रुपए ये, सत्तर अस्सी हजार रुपए आपकी इनकम कहीं नहीं गई दोस्तों। और ये वो, ये वो एक्शन प्लान है जो मैंने खुद किया है, मेरे टीम के लोग कर रहे हैं और सक्सेस मिल रही है दोस्तों।